आधे का आधा भाग एक half of half part one. आज हम जानेंगे कि आधे का आधा क्या होता है और वस्तुओं को चार बराबर हिस्सों में कैसे बांटा जाता है।
क्या कर रहे हो पापा?
इस बार मैं हमारे खेत में एक फसल लगाने की जगह चार अलग-अलग फसल लगाने की सोच रहा हूँ।
कौन कौन सी?
टमाटर, मिर्च, प्याज और गाजर।
अरे वाह, गाजर भी।
हाँ, गाजर भी।
पर आप पेपर पर क्या कर रहे हैं?
यह पेपर हमारे खेत के नाप और आकार को दिखा रहा है। हमारा खेत 60 मीटर का है और यह पेपर 60 सेंटीमीटर का है। इसका मतलब खेत के एक मीटर को पेपर पर एक सेंटीमीटर में दिखाया गया है। मैं इस पेपर पर अपने खेत को चार बराबर हिस्सों में बांटकर देख रहा हूं, जिससे एक चौथाई हिस्से में एक फसल लगा सकूं।
चौथाई हिस्सा मतलब?
चौथाई का मतलब किसी वस्तु या आकृति का चौथा हिस्सा।
अभी भी समझ नहीं आया।
तुमको आधा पता है?
हाँ, जब एक वस्तु के दो बराबर हिस्से करते हैं, तब हम कहते हैं कि वस्तु को आधा आधा कर दिया गया है।
यानी हम कह सकते हैं कि जब वस्तु को दो बराबर हिस्सों में बांट देते हैं, तब एक हिस्सा उस वस्तु का आधा हिस्सा होता है।
हाँ।
इसी तरह जब किसी वस्तु को चार बराबर हिस्सों में बांट देते हैं, तो एक हिस्से को उस वस्तु का एक चौथाई हिस्सा कहा जाता है।
अच्छा, लेकिन खेत को चार बराबर हिस्सों में कैसे बांटेंगे?
बहुत आसान है। पहले खेत को आधा करेंगे, उसके बाद दोनों आधे हिस्सों को फिर से आधा करेंगे।
आधे का आधा?
हाँ, खेत को आधा करने पर दो आधे आधे हिस्से मिलेंगे। दोनों आधे हिस्सों को फिर से आधा करने पर खेत चार बराबर हिस्सों में बट जाएगा।
ठीक से समझ नहीं आया पापा।
चलो, इस खेत को चार बराबर हिस्सों में बांटने में मेरी मदद करो। उसके बाद तुमको समझ में आ जाएगा।
ठीक है, इस पेपर को मोड़कर आधा कर लेते हैं, फिर इसको खोल लेते हैं। मोड़ने की वजह से इस पेपर पर ये जो निशान बना है, वह यह दिखा रहा है कि यह पेपर कहाँ से आधा आधा होगा।
अब इस लाइन से लेकर पेपर के दोनों तरफ़ के किनारों तक की दूरी को नाप लेते हैं। इससे हमें पता लग गया कि इस पेपर को आधा-आधा करने पर दोनों आधे हिस्सों में 30-30 सेंटीमीटर आएगा। यह पेपर अब दो बराबर हिस्सों में बट गया है।
हाँ वंदना, अब हमको इस पेपर का चौथाई हिस्सा पता करना है। इसके लिए इस पेपर को आधा मोड़ लेते हैं और इस आधे मुड़े हुए पेपर को फिर से आधा मोड़ लेते हैं और अब इस पेपर को पूरा खोल लेते हैं। अब देखो, इस पेपर के दोनों आधे हिस्सों में भी आधे आधे पर निशान बन गया है। अब तुम इसको भी नाप सकती हो।
ठीक है, मैं नापती हूँ। इस पेपर का आधा हिस्सा 30 सेंटीमीटर का है और आधे हिस्से का आधा हिस्सा 15 सेंटीमीटर का है। अब ये पेपर चार बराबर हिस्सों में बट गया है।
हाँ, अब देखिए, यह हिस्सा इस पेपर का आधा हुआ। इस आधे को भी जब आधा किया तब हमको यह हिस्सा मिला। अब यह आधे का आधा हिस्सा इस पूरे पेपर का चौथाई हिस्सा कहलाएगा।
अच्छा, अब ये पेपर चार बराबर हिस्सों में बट गया है और हर हिस्सा इस पूरे पेपर का एक चौथाई हिस्सा है।
हाँ वंदना।
आज आपने सीखा कि एक वस्तु को चार बराबर हिस्सों में बांटने पर एक हिस्से को वस्तु का एक चौथाई हिस्सा कहा जाता है। किसी वस्तु का एक चौथाई हिस्सा पता करने के लिए वस्तु के आधे का आधा हिस्सा पता करते हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि किसी वस्तु का आधे का आधा हिस्सा उस वस्तु का एक चौथाई हिस्सा होता है।